Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको कैसे डार्क सर्कल आप रिमूव कर सकते हो अपने आंखों के नीचे से वो बताऊंगी। साथ साथ में आप अपने स्किन को कैसे ग्लो अप कैसे कर सकते हो वो बताऊंगी। तो आज मैं आपको आलू से बहुत ही ईजी तरीके से आप कैसे यूज़ कर सकते हो, बहुत ही आसान तरीके से डार्क सर्कल को हटा सकते हो, रिमूव कर सकते हो, वो भी केवल हफ्ते भर के अंदर अंदर वो बताऊँगी। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलने वाला है और पहले अटेम्प्ट में आपको बहुत ही अच्छी तरीके से skin whitening भी करेगा और साथ साथ में स्किन को लाइट भी करेगा। अगर आपकी स्किन में बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेशन है और Dark Circles हैं और इस तरीके से स्किन ख़राब हो रही है तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। और साथ साथ में ये video स्पेशली डार्क सर्कल को रिमूव करने के लिए है और इस रेमेडी को आप ट्राई करोगे ना तो मैं आज आपको दो, दो रेमेडीज़ बताऊंगी बनाना। एक तो आप कैसे डार्क सर्कल हटा सकते हो और दूसरा आप कैसे अपनी स्किन को वाइट कर सकते हो, ब्राइट कर सकते हो वो। तो एक बार आप इस video को ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है, यूज़फुल लगने वाला है। यूज़फुल लगे तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक कीजिए। तो मैं आज आपको बनाना बताती हूँ। ये मैंने आलू ले लिए, आलू का साइज़ थोड़ा छोटा है, आप ये देख सकते हो। इस तरीके से आपको छोटे आलू का साइज़ ही ले लेना है। ये मैं एक मेंबर के लिए बना रही हूँ। अगर आप दो तीन लोगों के लिए बना रहे हो तो आप आलू के साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। तो इस रेमेडी को इंस्टेंट ही आपको लगाना है, इस चीज़ को भी मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले इस तरीके से मैंने आलू ले लिए। आलू में आप देख सकते हो एक और चीज़ है स्पेशली इस आलू में एक और खासियत है कि ये रेड आलू है, लाल जो आलू होता है ना वो है। तो आपको जब भी आप ट्राई करो ना इस रेमेडी को तो आपको लाल आलू का यूज़ करना है। आलू बहुत सारे टाइप के होते हैं बट इस तरीके से ना आपको रेड आलू का यूज़ करना है इस रेमेडी को बनाते टाइम। तो आलू का जो ऊपर का छिलका है ना उसको नहीं हटाना है आपको। नॉर्मली इसको मैंने धुल लिया है, वॉश कर लिया है आलू को अच्छी तरीके से ठंडे पानी से। तो ये देख सकते हो मैंने जो अदरक कद्दूकस करते हैं ना वो वाली आप देख सकते हो लिया है, अदरक कद्दूकस करने वाली। और ये मैंने आलू को इस तरीके से कद्दूकस कर लिया है। तो आपको ना अच्छे तरीके से आलू को कद्दूकस कर लेना है और मैं आपको गारंटी दे रही हूँ आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और आलू एक ऐसी चीज़ है जिसको आप लगाते हो ना, मैं आपको आलू के कुछ फ़ायदे बता देती हूँ। अगर आपके सूजन है, स्वेलन है, तब भी अगर आप इसको ट्राई करोगे आलू के जूस को अपने चेहरे पे या कहीं पे भी हाथ पैरों पे सूजन है, स्वेलन है, तो उसको बिल्कुल रिमूव कर देगी, हटाएगी, सूजन कम करेगी। साथ साथ में अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो रही है, डल हो रही है, उसको अगर आप इस पर यूज़ करोगे ना, आलू को यूज़ करोगे तो वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से कम करेगी। साथ साथ में आपकी स्किन को वाइटनिंग भी देगी ये आलू। तो इस तरीके से आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है, छिलके सहित ही मैंने कद्दूकस किया। आप ये देख सकते हो पहले आलू को धुला था और फिर इस तरीके से आलू को कद्दूकस कर लिया है। तो पूरे हाथ में आलू को देख सकते हो, पूरे आलू के जो ये मैंने पेस्ट बनाया ना उसको इस तरीके से हाथों में ले लेना और इसका जो रस है ना वो काम आएगा हमारे। तो अब एक कटोरी ले लेंगे और इसका जितना भी रस है ना उसको आपको काम में लेना। और ये जो आलू का आप देख सकते हो इस तरीके से जो आलू का एक्स्ट्रा आलू है ना उसको आपको फेंकना नहीं है, उसको भी मैं आज आपको बताऊंगी। दो रेमेडीज़ बनाना बता रही हूँ। ये जो आलू का रस है ना वो तो Dark Circles के लिए है और ये जो आलू नॉर्मली बच जा रहा है ना वो भी मैं आपको बताऊँगी skin whitening के लिए है। तो आपको फेंकने की कोई ज़रूरत नहीं है। पूरे चीज़ का हम अच्छे तरीके से निचोड़ लेंगे, पूरे चीज़ का अच्छे तरीके से हम बहुत ही अच्छे तरीके से फ़ायदा उठाएंगे। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हो मैंने जो आलू का रस लिया है ना उसमें डालेंगे हम कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी आपको कहीं से भी मिल जाएगी मार्केट में अगर आप जाओगे तो, बट अगर आपके पास नहीं है तो नॉर्मली आप सब्जी वाली हल्दी यूज़ कर सकते हो। मैंने इस टाइम कस्तूरी हल्दी ली है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो बट कस्तूरी हल्दी थोड़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। अगर पहली बार आप ट्राई कर रहे हो नहीं है तो आप हल्दी ले लीजिए नॉर्मली, बट आप इसको रेगुलर ट्राई करना और जल्दी आपको इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए तो आपको कस्तूरी हल्दी लेनी पड़ेगी।
तो इस तरीके से कोई दिक्कत नहीं है पहले टाइम में अगर आपको हल्दी यूज़ करना है। हल्दी से बहुत ही अच्छे रिजल्ट देती है, पर कस्तूरी हल्दी से थोड़ा सा ये स्पीड में रिकवरी करती है आपके डार्क स्पॉट्स की और डार्क सर्कल की। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हो हल्दी और आलू के जूस को मैंने अच्छे तरीके से कर लिया है मिक्स। तो इस तरीके से इन दोनों चीज़ों को मैंने अच्छे तरीके से कर लिया था मिक्स। और फिर ये मैंने नींबू लिया है। नींबू आप देख सकते हो, आपको पता है कि Tanning रिमूव करता है, साथ साथ में ये हमारे जितना भी गंदगी होती है ना वो निकालती है, डलनेस रिमूव करता है, डेड स्किन को भी हटाता है और साथ साथ में डार्क सर्कल को भी रिमूव करने में बहुत ही अच्छा काम करता है। तो अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप नींबू को स्किप कर सकते हो, बट नॉर्मल स्किन है तो आप नींबू ले सकते हो। तो इस तरीके से मैंने चार रस, चार बूंदे आप देख सकते हो नींबू की चार बूंदें ले ली हैं, ड्रॉप्स ले ली हैं। तो अगर मैं आपको बताती हूँ तो अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है, नींबू अगर आपकी एलर्जी करता है तो आप नींबू की जगह एलोवेरा जेल का यूज़ कर सकते हो। इस टाइम आधी चम्मच के लगभग एलोवेरा जेल इसमें डाल सकते हो। जो नेचुरल होता है ना फेस वॉश वाला, वो वाला एलोवेरा जेल आप ले सकते हो। फेस में जो लगाते हैं ना वही वाला एलोवेरा जेल। अगर आपकी स्किन नॉर्मल है मेरी तरह तो आप नींबू का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये रेमेडी तो बन के तैयार हो चुकी है। तो इसको तो आप क्या करेंगे, फ्रिज में रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और अब हम skin whitening की भी रेमेडी बना लेते हैं। तो ये मैंने जो आलू लिया था ना उसमें डाल दिया मैंने कच्चा दूध। कच्चा दूध मैंने ठंडा लिया था और जब तक ये रेमेडी बन रही थी ना आंखों के डार्क सर्कल को ख़त्म करने वाली, जब तक भी मैंने ये आलू वाला जो आलू वाला जो पेस्ट है ना उसको भी फ्रिज में रखा था, क्योंकि अभी गर्मियाँ चल रही हैं। और आपको सही से बताती हूँ, गर्मियों में आप जितनी ठंडी चीज़ें लगाओगे ना अच्छी, वो हमारी बॉडी के लिए और बहुत ही अच्छी तरीके से हाइड्रेट रखेंगी चीज़ों को। तो इस तरीके से आप देख सकते हो हाइड्रेट रखेगी अपने बॉडी को और बहुत ही आसान तरीके से ये आपकी स्किन को इतना वाइटनिंग करेगी ना कि आपको खुद को भी शौक हो जाओगे एक बार आप देख कर। तो इस तरीके से आलू और कच्चे दूध को आपको अच्छी तरीके से कर लेना है मिक्स और इसको चार पाँच मिनट के लिए और फ्रिज में रखना है। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। फिर हम इसको यूज़ करेंगे, अप्लाई करेंगे अपने चेहरे पे। तो अभी मैंने कुछ भी नहीं लगाया चेहरे पे। तो अब मैं आपको scriber का भी बता देती हूँ किस तरीके से आपको स्क्रबिंग करनी है इसकी। तो इस तरीके से आपको देख सकते हो आलू और दूध को मैंने जो फ्रिज में रखा था ना, इतना ज़्यादा शानदार लग रहा है ना, आप, आप चेहरे पे लगाओगे ना तो आपको खुद को इतने अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे और इतना अच्छा महसूस होगा ना कि आप मेरे को एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना। और बहुत ही अच्छे तरीके से ये बन के भी तैयार हो जाता है, कोई इसमें मेहनत की ज़रूरत है ही नहीं। बट आप जब भी इसको ट्राई करें तो आपको इंस्टेंट ही बनाना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है थोड़ा सा आपको। और मेरे को video में थोड़ा सा ज़्यादा बोलना पड़ रहा है क्योंकि आपको इन्फॉर्मेशन देनी भी ज़रूरी होती है और थोड़ा सा स्पीड में आवाज़ आती है मेरी, तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहूँगी। बट आपको कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आए तो आप मुझे पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। तो इस तरीके से आपको ना आलू का जो scriber है वो उसको हाथों में लेना और फिर अच्छी तरीके से मसाज कर लेनी है। नीचे प्लेट है तो कचरे की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, नीचे आप प्लेट रख सकते हो और फिर ऊपर ही अपना कर सकते हो, या आप कोई भी नॉर्मली इस तरीके से करोगे ना तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे आपको। तो इसको ना अच्छी तरीके से मसाज कर लेनी है आपको हाथों से और फिर दस मिनट बाद आपको धुल लेना है फेस को। तो देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, स्किन ग्लोइंग बहुत ही अच्छा ये आपको रिजल्ट देगा। तो आपको ना आधे घंटे बाद वो जो आपने किया है ना प्रोसेस पहला वाला, उसके आधे घंटे बाद आपको ये वाला लगाना है, प्रोसेस करना है। और ये अगर आपको नॉर्मली स्किन वाइट है, नॉर्मली अगर आपको केवल Dark Circles ही रिमूव करना है तो आप ये रेमेडी ट्राई कर सकते हो। केवल आपको आंखों के नीचे लगाना है, बट आपको अगर ये रेमेडी आप चेहरे पे भी लगाओगे तो कोई नुकसान नहीं करेगी। बट जिनको नुकसान करता है, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि एलोवेरा जेल यूज़ करना है आपको।
तो इस तरीके से मैं तो पूरे चेहरे पे लगा रही हूँ क्योंकि मेरे Dark Circles नहीं है, बट जिनके होंगे ना उनको भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और आलू ना डार्क सर्कल बहुत ही अच्छे तरीके से रिमूव करता है आलू का जूस, बट आलू के जूस में आप इस तरीके से दो तीन चीज़ें मिला लोगे ना तो ये बहुत ही स्पीड से करेगा। तो इस तरीके से आंखों के नीचे आपको लग, आंखों के अंदर नहीं डालना है, इस चीज़ का भी ध्यान रखना। अगर आप कहीं पे आंखों के अंदर ही डाल दो, आंखों के आराम से आपको नीचे लगाना है और फिर अच्छी तरीके से इसको ना आधे घंटे तक रखना है चेहरे पे। इस तरीके से आधे घंटे तक आपको रखना है और फिर वॉश करना है चेहरे को ठंडे पानी से। और इसको आपको हफ्ते में पाँच बार ट्राई करना है, मैं आपको बता देती हूँ। मतलब हफ्ते में आप ना रोज़ ट्राई करोगे ना, रात को लगा सकते हो कोई भी एक रेगुलर टाइम है, तो आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, thank you.